नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका पाथफाइंडर में तो जन्रल साइस के अंतरगत कमेश्ट्री हम लोग पढ़ रहे थे जिसमें आज यह आठवा लेक्चर है साथ लेक्चर पहले अप्लोड हो चुके हैं जिसमें पूरा जो है अटामिक एक अटामिक इस्ट्रेक्चर वाला पूरा जो है तीन चार वीडियो और उसके बाद जो है और गेनिक कमिश्ट्री का जिसमें अब लोगोंने मेटल नॉन वेटल यानि धातुएं और अधातुएं उनके गुड उनके जो है जित्ते भी कंपाउंड्स होते हैं योगी उनसे स लेलवे और गुरुप डी का भी आपको एक्जाम देने जा रहे हैं तो साइंस उसमें अच्छी खासी आती है इसलिए साइंस पे बिल्कुल फोकस करके चलिए और कमिश्ट्री के सारे लेक्चर्स जो साथ लेक्चर इसके पहले वो देख लीजिए कार्बनीक रसायन जो आ कमिश्ट्री का कोई अंत नहीं है कमिश्ट्री बहुत न बहुत ज़्यादा पढ़ाई जहती है जैसे अगर कार्बनीक रसायन की बात करें हम तो अगर हम कार्बनीक रसायन और स्ट्रक्चर और elder hybrid carbonic acid और सबके उसमें डीप में जाएंगे तो जो प्रिज़े जो परिछा क हमको पढ़ने की भी जरूरत नहीं को कि अब जो है माइनस मार्की का एकजाम है तो हमको टार्गेटेड बिल्कुल जो है पढ़ाई करनी चाहिए कि हमको क्या पढ़ना है जो जो मोस्ट इंपोर्टेंट है उनको पढ़ना उनको अच्छे से पढ़ना है तो चलिए आज का हम लेक्षर स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहला जो है जो फैक्ट है इसमें वह यह है कि कार्альनीक जीवन सक्ति का जो सिध्धान था उसका प्रतिपादन की साइंटिस्ग द्वारा किया गया तो तो बरजीलियस नामे केमिष्ट थे उनके द्वारा जीवन सक्ति के सिध्धान का प्रतिपादन किया गया यूरिया प्रयोकसाला में संसलेशित किया गया सबसे पहला कार्बनिक योगिक था यानि सबसे पहला और ऑर्गनिक योगिक जो है ऑर्गनिक कंपाउंड कौन था क्रतिम रूप से प्रयुकसाला में ये बनाए गया फिर कार्बनिक सक्रमाहड़ी किThose संयोघत है एक संस quietus फल के स्थारों कि ओर किनारों ने दिया था cellulose प्रकति में सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक योगिक है क्यों क्यों क्योंकि जो पौधों की cell wall होती है पौधों में जित्ती भी कोशिकाएं होती है उनकी cell wall में cellulose पाया जाता है यह उनका exclusive feature है इस वज़े से अगर प्रकति में बात करें तो सबसे ज़्यादा cellulose पाया जाना लगा कार्बनिक योगिक है कार्बन तद तो सभी कार्बनिक योगिकों में मिलता है क्योंकि जिनमें कार्बन होता है उनको कार्बनिक योगिक तभी कहते ही है कपूर को उर्धपार्तन या सब्मिलेशन विरी द्वारा सुध किया जाता है उर्धपार्तन क्या है कपूर है नमक है और कुछ और कमपाउंड है कार्बनिक कमपाउंड है जिनको हम अगर सीधे हवा के संपर्क में छोड़ देते हैं तो वो जो है वास बनकर जो है उपर की ओर उड़ने लगते हैं और उनकी मात्रा जो है बिगटित होने लगती है तो इस सब मिलेश या उर्ध पॉतन की विधी से हम जो है कपूर को सुद्ध कर सकते हैं एनलीन जो होता है इसका फार्मूला है C6H5NH2 इसके सुद्धी करन के लिए भाप स्रामण विधी का उपयोग होता है मेथनॉल का रासाइनिक नाम क्या है CS3OH इस सब पूछा जाता है मेथनॉल इथनॉल फिर इथिलीन C2H4 का IUPAC नाम क्या है इथीन है बतलब इथिलीन भी कहते है इथीन भी कहते है अब कार्बनिक योगिक ये जितने भी यहा भी कहते हैं फिर इथिलीन C2H4 जिसको इथीन कहते हैं एसी टीलीन C2H2 इथाइन इसको कहते हैं इथाईल एलकोहल C2H6O6 क्लोरोफार्म CS3Cl3 C-HCl3 इसको ट्राइ क्लोरो मीथेन कहते हैं आईउपीएसी सिस्टम में नार्मल इसका कामन नाम क्लोरोफार्म है फिर क्लोरल कार्बोरल C2H3 C-L3O ये ट्राइ क्लोरो इथेनल है और कार्बोलिक एसिड जो है क्या होता C2H5O यानि जिसको हम फिनाओल कहते हैं इसको इसी तरह से आप याद कर लीजिए इनके आई पीएसी नाम याद कर लीजिए इनसे बार-बार कुश्चन आते हैं फिनॉल एक एरोमेटिक योगी कहते हैं यह तो इसकी फिजिकल प्रापर्टी की बात हो गई उसके अलावा केमिकल लेबिल पे इसका अलग सिस्टम होता है जिसको बहुत जाड़ा डिसकस करने की जरुवत नहीं है कार्बनिक योगों को रासाइनी गुड़ प्रदान करने अलग समू क्या है क्रिया सील समू कहलाता है मिथाइल अलकोहल CS3OH का समजात कार्बनिक योगी क्या है इथाइल अलकोहल तो समजात का मतलब जिनमें जो है एक जैसे जो है इनकी सनचना हो या जिससे जिसमें जो थोड़ी से चेंजिश करने पर एक दूसरे में कनवर्जन हो जाता है उनको समझात कहते हैं तो CS3OH जो है जो मिथाइल अलकोहल है इसको इथाइल अलकोहल में चेंज किया जाता है यह समझात कारणी को है संत्रप्त हाइड्रोकार्बन यान साचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का सामान सूत्र क्या होता है CN2N प्लस 2 मतलब यह एक जो है मौडल फार्मूला है जो संत्रप्त हाइड्रोकार्बन याना के लिए यूज होता है किसी ठोस्पदात के बीना द्रौ में बदले सीधे वास्प में बदलना जो है उर्द पातन कहलाता है तो जैसा मैंने बताया था कपूर के उसमें जो है कि कपूर जो है वास्प बनके उड़ जाता है और वो द्रौ में नहीं बदलता है इस प्रक्रिया को सम्मिलीशन या जो है उर्द पातन कहते हैं अब और हम इंपोर्टेंट पॉइंट दिखते हैं जितने भी कार्वनिक कंपाउंड है यह सूच में जीओं द्वारा धीरे-धीरे विग्टित होने वाली क्रियाओं को किनवन कहते हैं कोई भी कार्वनिक कंपाउंड है अगर वो सूच में द्वारा जैसे बैक्टिरिया है या फंजाई है उनके दारा धीरे धीरे आपगटीर होते हैं, तो इस क्रिया को हम fermentation या केडवन कहते हैं, जो हम bread बनाते हैं या double oti बनती है, उनमें fermentation की प्रिक्रिया होती है, तो उसके उदारण क्या है, दूद को दही में बिदलना, गीले आटे का खटा होना, गन्ये के रफ से सराब बनाना और सिरका बनाना ये सब fermentation के उदारण है, एथिलीन से polyethylene का बनना क्या कहलाता है, polymerization या बहुलकी करण, एथिलीन से polyethylene बनना बहुलकी करण होता है, लकडी के भंजक आस्वन यानि destructive distillation से pyrolignis acid बनता है, ऐसे कार्मनी क्योंगी जिनके अनुसूत्र यानि molecular formula समान होते हैं परंतो सन्राशनात्मक रूप से सूत्र भिमिन होते हैं, उनको हम आईसो मर्या समावई योगी कहते हैं, इसको फिर से समावई लीजिए कि molecular formula यानि आड़ुसूत्र समान है, लिकिन उनका जो structural सूत्र है, सन्राशनात्मक सूत्र है, वो भिन भिन होता है, उनको हम आईसो मर कहते हैं, और समावई योगिकों के भावतिक गुण जो है, भिन भिन होते हैं, भले ही उनका आड़ुसूत्र समान होता है, पेट्रोल क्या है, पेट्रोलियम जो है, या पेट्रोल जो है, कई सारे hydrocarbons का मिश्रण है, जो कहां से निकलता, fossil fuel, इसलिए इसको fossil fuel कहते हैं, कि जो fossil होते हैं, उससे जो है hydrocarbons जो मिलते हैं, और उसके सुधी करण करने पर पेट्रोलियम मिलते हैं, तो पेट्रोलियम के जो बिभिन अवयो होते हैं, जैसे अगर हम पेट्रोलियम की बात करें, तो ये broad term है, पेट्रोलियम में क्या-क्या होता है, पेट्रोल होता है, गिल्सरीन होता है, तो ये सब जो है ये पेट्रोल से ही प्राप्त होने वाली ही चीजे हैं, तो इनको अलग अलग कैसे किया जाता है, अलग अलग करने के लिए प्रभाजी आस्वन विधी या फ्रैक्सनल डिस्ट्रिलेशन मैथेट का यूज करते हैं, कई बारी कोश्चन प गर्म किया जाता है, तो सरवाधिक मातरा में निकलने वाली वास्ट क्या होती है, पेट्रोलियम एथर होती है, पेट्रोल को द्रव सोना भी कहते हैं, कोकि इसकी चीमत बहुत ज्यादा होती है, इसके कारण बड़े बड़े जो है युद्ध हो चुके हैं, लिकविड गोल उनमें हाइड्रोकार्बन और लिपिट्स पाया जाते हैं जैसे कि यूफोर बीएसी कुल के कुछ पौदों में लेक्टस में उपस्थित पेट्रोलियम उत्पाद जो कम अणुभार वाले हाइड्रोकार्बन के जलिये भंजन से प्राप्त किया जा सकता है तो यूफोर बीएसी कुल के कुछ पौदों में ऐसा होता है मिट्टी का तेल जो है केरोसीन आयल का संगठन C11, C16 होता है पेट्रोलियम से ही जो है केरोसीन आयल भी प्राप्त होता है गैसो हॉल क्या है ये भी जो है पेट्रोलियम संबंदित ही है जो मोटर गाड़ियों में इधन के रूप में प्रियोक्त होता है वह पेट्रोल वा एलकोहल का मिश्रण होता है तो ये क्या मिश्रण होता है पेट्रोल इसमें नौ भाग होता है और एलकोहल एक भाग होता है यानि 9 is to 1 होता और उसको क्या कहते है इतनॉल एंड अल अनलीड़ गैसोलीन तो यह गैसोहॉल होता है भारी वाहनों में डीजल का प्रियोग उच्छ छमता और आर्थिक बचत के लिए किया जाता है डीजल को जो है पेट्रोल से ज्यादा जो है उच्छ छमता और आर्थिक बच्छत के लिए कि डीजल सस्ता होता है और इससे जो है इसका जो इंजन अलग होता है इससे जो है ज्यादा लंबी दूरी जो गाडियां जाती है जैसे ट्रक है बस है इन सम्में जो है डीजल का ज्यादा प्रियोग होता है पेट्रोल की गुडवर्ता जो है आक्टेन सं दो इंपते प्रेसे परीख या दे स्टरया जाता है तर इना से कई एक अ से मिला दिया जाता है तो धासलीरगाने प्रेटाइल को रोकते हैं मतलब ज्यक्त उचाही पर अगर कोई बिमान उड़ रहा है और वहां पर ज्यादा ठंडी की वज़े से क्या है ये भी खत्रा हो सकता है कि पेट्रोल जम जाए तो पेट्रोल को जमने से या रेफ्रिजरेशन से रोकने के लिए उसमें गैसोलीन के साथ ग्लाइकॉल मिला दिया जाता है स्पर्म के वेल यानि स्पर्म का जो सुक्राणू होते हैं उससे यह प्राप्त होती है ब्यापारिक वैसलीन जिसका मैंने पीछे जिक्र क्या था कि वैसलीन जो है पेट्रोलियम से निकाला जाता है कि अब मीथेन की बात करते हैं मीथेन CH4 के सभी एलिफैटिक योगी को का जन्दाता माना जाता है मतलब जित्ते भी एलिफैटिक योगी है उनका जो है बेस क्या है मीथेन है मीथेन अड़ो की आकरती जो है सम चतुसफलकी होती है जो मैंने बताया जैसे कार्बन के अड़ो होते हैं इसमें कार्बन और हाइड्रोजन के बीच बंधन कोन जो है 109 डिगरी 28 मिनट होता है इसको बिल्कुल याद कर लिजिए का कई बार कोश्चन पूछा जा चुका है कार्बन और हाइड्रोजन की बीच बंधन कोन 109 डिगरी 28 मिनट होता है मीथेन को मार्स गैस भी कहते हैं क्योंकि यह दलदली इस्थानों पर पाया जाता है यह संत्रप क्लार्य करेकें से निकलने स्थाइंस कदेंक से निकलन वाली गैसो के मिष्ण में मुक्थाअ मीथेन होती है गोबर गैस प्राकरतिक गैस बायो गैस का भी मुखे घटक क्या ओता मीथेन गैस होता है लपीजी जो लिक्विट पेटुलियम गैस होता है यानि हमाए घर में जो खाना बनाने के लिए गैस के सिलेंडर यूज होते हैं उसमें क्या होता ब्यूटेन और अन गईसों का मिश्रण होता मुंक्रता उसमें ब्युटेन होती है खाद ध्यानति इतिकार्छ हवा के साथ मीठेन के मिश्रण के कारण होता है क्योंकि मीठेन जो है जो नसील होती है नेचर में तो जब हवा के साथ जो है यानि ऑक्सीजन के संपर्थ में आती है तो मीथेन जल होती है सिगरेट लाइटर में भी ब्यूटेन गैस भरी जाती है LPG गैस सिलेंडर के रिसाव का पता लगाने के लिए उसमें मरकैप्टन नामक दुर्गन ग्यूट पदार्ट मिला जाता है इसलिए जब हमाएं घर में कोई गैस का सिलेंडर लीक होता है तो उसमें से इत्ती तीखी महकाती कि हमको पता चल जाती है कि गैस लीक हो रही है तो यह किस कारण होता है मरकैप्तन नामक जो compound मिला जाता है दुर्गन गुप्त उसके कारण जो है उसके रिशाव का पता चल जाता है प्रसीतक फ्रियान जिसे हम कहते हैं डाइक्लोरो मीथेन होता है मतलब जो फ्रिजो में यूज होता है रेफ्रिजेटर्स में यूज होता है और अन जहां रिफ्रिजेटर्स का काम होता है वहां फ्रियान जो है तो प्रसीतक फ्रियान क्या होता डाइफ्लोरो डाइक्लोरो मीथेन है धान के खेतों में मीथेन की सरजन होता है कम से कम 4 पार 5 बार UPPSC प्रिपर से पूछा जा चुका है इथिलीन, सल्फर, मोनो, क्लोराइड के साथ प्रक्रिया करके मस्टर्ड गैस बनाता है इथिलीन और सल्फर, मोनो, क्लोराइड मिलकर मस्टर्ड गैस बनाते हैं जिसका फार्मूला क्या है? C4H8Cl2S कल्सियम कारबाइड पर जल की प्रक्रिया दोरा acetylene gas प्राप्त होती है acetylene का फार्मूला C2H2 होता है acetylene का कई उपयोग होते हैं जिसको ने बताया था सबसे बड़ा उपयोग इसका gas welding में किया जाता है फिर दूसरा उपयोग फल पकाने में होता है कृतिम रूप से और नौर सिले नामक जो है जो एनिसथीसिया होता है और निसचेतक होता है वो भी acetylene का ही बना हुआ होता है फिर युद्ध में प्रयोग की जाने हैं विसेली gas जोती है लुसाइट जिसका नाम है वो भी acetylene ही होती है तो acetylene के कई सारे प्रयोग हो जाते हैं फिर वेस्ट्रॉन का रासाइनिक नाम एसिटिलीन टेट्रा कुलोराइड होता है कुलोरो फ्लोरो कार्वन जिसको CFC कहते हैं जो ग्रीन हाउस गैसेज या सीदे सीदे हम कहे लें कि जो है ओजो उन छरण के लिए जिम्मेदार होती है तो CFC का प्रियोग रेफ्रिजरेटरों में किया जाता है प्रसीतक के रूप में फ्रियोन जिसकी बात हमने की थी डाइक्लोरो डाइफ्लोरो मीथेन ये प्रसीतक है रेफ्रिजरेंट है और घरेलू प्रसीतन में इसका उप्योग होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड को पायरीन नाम से जाना जाता है जिसका उपयोग बिजली से लगी आग को बुजाने में किया जाता है पायरीन क्या होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रियोग जो है सुस्क धलाई यानि ड्राइ क्लीनिंग में किया जाता है फिर काश्ट स्प्रिट की बात करें जो वुड से बनाई जाती स्प्रिट वुड स्प्रिट में क्या होता है मेथिल अलकोहल होता है एंटी फ्रीज एक मिश्रण होता है मिथाईल अलकोहल वा जल का अगर जल में मिथाईल अलकोहल मिला देते हैं तो जल जमने से बच जाता है, जमता नहीं है सराब में क्या होता है मुख्यावयाओ, इथाइल अलकोहल होता है और इसमें क्या होता है, ग्रेन अलकोहल, यानि अन से प्राप्ट अलकोहल इसको अन एलकोहल भी कहते हैं जो कि जो है मुक्ता जो है जो बाजरा गेहू इन सब से जो है इन सब को जो है फर्मंट करके जो है एलकोहल निकाली जाती जिससे इताहिल एलकोहल बनती है फाइनली ये इससे सराब बनाई जाती है सराब में मिथाईल अलकोहल मिस्रित होने पर विसैले प्रभाव से अंधता आ जाएगी देखिए सराब में का घटक क्या होता इथाईल अलकोहल लेकिन अगर इसका जो है डिस्टिलेशन अच्छे से नहीं किया गया तो क्या बन जाता है? मिथाइल अलकोहल बन जाता है और जो आप सुनते रहते होंगे कि जहरीली सराब पीने से आखों की रोशनी गई या सैकड़ों लोग मरे तो होता क्या है? जब डिस्टिलेशन में कोई कमी छोड़ दी जाती है सराब बनाने में तो इताइल अलकोहल मिथाइल अलकोहल में चेंज हो जाता है और यही मिथाइल अलकोहल जो बिसाइले प्रभाव पैदा करता है जिससे मृत तक हो जाती है और ब्लाइंडनेस जो है इसका कामन जो है इफेक्ट होता है पिर सर्जरी में नाइट्रस आक्साइड एither वा क्लोरोफार्म का प्रियोग जो है अनेस्थीसिया इनिस्चिय तक के रूप में होता है परिशधु अल्कोहल या जिसको absolute alcohol कहते हैं ये क्या होता है 100% इथाइल अल्कोहल होता है एपसलीट ऐलकोहल जो है 100% एथाईल अलकोहल होता है, संसोधिय स्पृरिट यह जिसको रेक्टिफाइड स्पृरिट कहते हैं, जो सरकारी दुखानों पर मिलता है, उसमें क्या होता है, 95% ईथाईल अलकोहल होता है, यानि 100% नहीं होके 95% होता है, फिर एल्कोहल से जुड़े और कुछ तत्य पढ़ते हैं फियूल या इधन के रूप में प्रियुक्त जो इथाईल एल्कोहल होता है उसको पावर एल्कोहल भी कहते हैं क्यों तो कि आपने अगर देखा होगा तो पावर एल्कोहल का यूद जो है कई जो है आधनिक जो है उसमें भी किया जाता है फिर एक दूसरे तरह का एल्कोहल होता है जिसको डी नेचर्ड इस्पिरिट कहते हैं यह सरकारी जो है इस्पिरिट की दुकानों पर मिलता है जिससे मिथाईलेटेड इल्कोहल भी कहते हैं जो इससे एक इस्टेप पहले प्राप्त होती है फर्मन्टेशन की प्रिक्रिया में क्या होता है? CO2 गैस जो बहार निकलती है टेट्राथैलिक एसिड और इथिलीन ग्लाइकॉल की प्रिक्रिया से टेरिलीन बनाई जाती है जो कपड़ा उद्योग में प्रियुक्त होता है थंडे देशो में आटो मोबाइल के रेडियेटर्स में एंटी फ्रीज पदार्थ मिला जाता है जो पानी और इथिलीन ग्लाइकॉल का मिश्रण होता है ये इस पॉइंट में भी उपर भी मैंने बताया था लाइस लाइड में कि अधिलीन एंटी फ्रीज पदार्थ क्या होता है पानी और इथिलीन ग्लाइकॉल का मिश्रण होता है फार्मेल डीहईड का 40% जली गोल जो है क्या कहलाता है फॉर्मेलीन कहलाता है पर कुछ और हम कार्बनी के कंपाउंस के उप्योग देखते हैं जो बार-बार इज़ाम से पूछे जाते हैं मूत्र रोगों में प्रियुक्त यूरो ट्रोपीन इसका फार्मूला क्या होता है हेक्सामिथाइलीन टेट्राइमीन फॉर्मेल डिहाइड से बनाया जाता है कास्ट यानि लकडी के प्रभाजी आस्वन से यानि प्रभाजी आस्वन कहते हैं डिस्ट्रक्ट्ट्व डिस्टिलेशन से प्राप्त पार्णो लिगनी एसिड अमल में 10% एस्टिक एसिड होता है इसके तरीक इसमें एसिटोन और मिथाईल अलकोहल भी पाया जाता है तो में जो पूछा जाता है इसके घटक पूछे जाते हैं पायरोलिगनी एसिड से तो 10% एस्टिक एसिड एसिड एसिटोन और मिथाईल अलकोहल तीनों इसक में पाया जाते हैं बायो डीजल के उत्पादकों में ट्रांस एस्टिरिफिकेशन की प्रिक्रिया अपनाई जाती है लाल चीती या मदमक्की के काटने पर जो उसके डंक से हमाई सरी में क्या पहुंच जाता है फार्मिक एसिड पहुंच जाता है जिसके कारण बहुत ज्यादा जलन होती है और सूजन हो जाती है सिर्के में एस्टिक एसिड होता है आप सभी लोग जानते हैं बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं एस्टिक एसिड बनाने में सीरा अतिउच्चम कच्चा माल है तो दोस्तो आज इतना परियाप्त है इस लेक्चर में एक और अगले जो है लेक्चर में हम कार्वनिक रसायन को पूरी तरह से समाप्त कर देंगे में में फैक्ट उसके पढ़ लेंगे और उसके बाद हम फिजिक्स को स्टार्ट करेंगे इसलिए कुछ लोगों ने मुझसे फिजिक्स के बारें पूछा तो परशान होईए दो दिनों के अंदर फिजिक्स जो है स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद कमिश्ट्री में हम क्या करेंगे बीट पीच में जो कमिश्ट्री में important question है वो भी discuss करते रहेंगे केवल question को मैं solve कराता रहूँगा कमिश्ट्री के तो अगर इसमें इन lectures में कोई चीज जो छूट रही है वो उससे cover हो जाएगी तो आज के लिए इतना ही, अगर आपको लेक्चेर पसंद है, कंटेंट पसंद है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, केवल वीवर मत बने रहिए, हमारे सब्सक्राइबर बनिए, बहुत खुसी होगी इससे, और अपने दोस्तों के बीच भी सेयर करिए, जिससे और को भी इसका लाब मिल सके, नमस्कार, धन्यवाद.